ये कहा जाने लगा कि क्या anil vij के बिना बीजेपी यहाँ पर सीटें जीतने की उम्मीद कर सकती है, क्योंकि anil vij काफ़ी बड़ा चेहरा है, अ, कह सकते हैं।
फसल खरीदी जाएगी, कहाँ नहीं खरीदी जाएगी। दूसरी तौर पर देखिए यहाँ पर तो उनके चाचा अभय सिंह चौटाला भी फसल खरीद को लेकर मुखर तौर पर किसानों की आवाज़ उठाते नजर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं यहाँ पर घेरने की कोशिश।
मुख्यमंत्री nayab singh saini बनाए गए और अब जिस तरह से मुख्यमंत्री nayab singh saini उनके पास पहुँचे हैं, मुलाकात करते हुए नजर आए और उनका कहना साफ तौर।
नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है तमाम दर्शकों का इस खास पेशकश में 2024 का चौकीदार कौन। भारतीय जनता पार्टी एनडीए का नेतृत्व कर रही है, एनडीए की ड्राइविंग सीट पर सवार भाजपा अब अपने 400 पार के नारे को लेकर आगे बढ़ती चली जा रही है। लेकिन जिस तरीके से बीजेपी आगे बढ़ रही है, क्या उसके सहयोगी दल पीछे छूटते जा रहे हैं? क्या उनके साथ जो गठबंधन है क्या वो टूटता जा रहा है? हरियाणा में देखने को मिला जेजेपी के साथ महज 2 लोकसभा सीटों को लेकर गठबंधन टूट गया। यहां बिहार में देखने को मिला महज कुछ ही लोकसभा सीटों के लिए राष्ट्रीय लोजपा से गठबंधन टूट गया और फिर बीजेपी की तरफ से ये चीज, ये बयान सामने आते हैं कि एनडीए का कुनबा बढ़ रहा है, लगातार सहयोगी दल भारतीय जनता पार्टी के बढ़ रही हैं और 400 पार का जो नारा है वो अब की बार पार ही कर दिखाएंगे। लेकिन क्या इस 400 पार के नारे में जो वे सहयोगी दल हैं भाजपा के, क्या वे ही यहां पर चुनौती बन जाएंगे? क्या वे ही यहां पर बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी कर देंगे? क्योंकि जिस तरीके से दुष्यंत चौटाला के साथ हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की दाल नहीं गल रही थी, गठबंधन अलग हुआ, गठबंधन टूटा और गठबंधन टूट करके नई सरकार बनी, या कहें कि वही सरकार रही, मुख्यमंत्री बदला। मुख्यमंत्री जी हां, nayab singh saini को नए मुख्यमंत्री के रूप में हरियाणा में नियुक्त किया गया, मनोहर लाल खट्टर को हटाया गया और जैसे ही नया मुख्यमंत्री हरियाणा को मिला, यहां पर नए तेवर भी देखने को मिले। तेवर थे राज्य के उस वक्त के गृह मंत्री anil vij के, तेवर थे यहां नाराजगी भरे। नाराजगी यहां पर anil vij ने व्यक्त की बीजेपी आला कमान के इस फैसले पर कि आखिर हर बार मेरे साथ ऐसा क्यों किया जाता है। 2014 में जब हरियाणा में विधानसभा चुनाव हुए तो, तो उस वक्त भी vij कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री पद के दावेदार थे, लेकिन मनोहर लाल खट्टर को उस वक्त मुख्यमंत्री बना दिया गया और इस बार भी वे मुख्यमंत्री पद के प्रबल दावेदार थे, लेकिन इस बार भी कुर्सी उनसे छीन ली गई और नाराजगी इस कदर रही कि बीजेपी की मीटिंग छोड़ दी। इसके बाद जब नए मुख्यमंत्री के यहाँ मंत्रिमंडल विस्तार हुआ तो उस मंत्रिमंडल विस्तार में भी anil vij नहीं पहुंचे। लेकिन अब जाकर के शुक्रवार को नए नवेले मुख्यमंत्री nayab singh saini अंबाला पहुंचे, anil vij से मुलाकात की और मीडिया के सामने कहते नजर आए कि anil vij हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं, सहयोगी लंबे वक्त से रहे हैं, सब कुछ यहां हमारे साथ ठीक है, कोई भी यहां पर बात बिगड़ने जैसी स्थिति नहीं है। यानी कुल मिलाकर के anil vij को मनाने खुद मुख्यमंत्री पहुंचे हैं और अगर यहाँ पर विज को मनाने पहुंचे हैं तो कहीं ना कहीं बीजेपी को यह डर तो जरूर आया होगा कि विज उसी के खिलाफ, पार्टी के खिलाफ न चले जाए। ऐसे में तमाम सवाल हैं जो हरियाणा के इस महासंग्राम पर उठ रहे हैं और तमाम सवालों के जवाब जानेंगे न्यूज रूम में अपने सभी सहयोगियों से। सबसे पहले प्रांशी हमारी सहयोगी है। प्रांशी, जिस तरीके से हरियाणा में लगातार सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है और सबसे पहले यहाँ पर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी अब सीधा पहुंचे, अनिल विज से मुलाकात की। मुलाकात के बाद जो बयान सफाई देते नजर आए वो ये दर्शाता है कि बीजेपी को कहीं ना कहीं डर है कि अनिल विज अलग रहा अपना अपना ले। क्या वाकई में जो बीजेपी का डर है वो जायज है?
देखिए, ये बिल्कुल जायज़ हो सकता है क्योंकि जिस तरह से अनिल विज अपनी नाराजगी को जाहिर करते हुए नजर आए, मुख्यमंत्री की रेस में उनका नाम था। दावे उस वक्त यही किए जा रहे थे कि मनोहर लाल खट्टर को हटाकर अब यहाँ पर या तो संजय भाटिया को आगे किया जाएगा या फिर अनिल विज को, लेकिन यहाँ पर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी बनाए गए। और अब जिस तरह से मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी उनके पास पहुंचे हैं, मुलाकात करते हुए नजर आए और उनका कहना साफ तौर पर यही रहा है इस मुलाकात के बाद, जिस तरह से उन्होंने मुलाकात की, उनके पैर छुए, आशीर्वाद लिया और नायब सिंह सैनी का यहाँ पर साफ तौर पर कहना रहा है कि 10 की 10 लोकसभा सीटें जो हैं उन पर हमें जीत हासिल करनी है और ऐसे में हमें मिलजुल कर काम करना होगा। तो अब यहाँ पर नायब सिंह सैनी को लेकर जिस तरीके से जिस तरीके से यहाँ पर दावे किए जा रहे हैं, जो वह बातचीत करने पहुंचे, तो जाहिर है कि अनिल विज को मनाने में कहीं ना कहीं बीजेपी आलाकमान यहाँ पर सफल होते हुए नजर आ सकते हैं और जरूर उन्हें यहाँ पर देखा जाए तो कोई अहम जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, क्योंकि उस वक्त ये भी कहा गया, जो विधायक दल की बैठक हुई थी जब नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने थे, उस वक्त वह बैठक से चले गए थे अचानक और उस वक्त उनकी नाराजगी सामने आई थी और तब ये कहा गया था कि गृह मंत्रालय की चाह में वह हैं और उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया, इस वजह से भी वह नाराज हैं। तो आने वाले समय में लोकसभा चुनाव जो काफी नजदीक है, सात चरणों में ये चुनाव होंगे और ऐसे में अनिल विज की नाराजगी कहीं ना कहीं बीजेपी की मुश्किलों को तो बढ़ाएगी ही और ऐसे में यहाँ पर जो विपक्षी दल है वो भी इस बात का पूरा पूरा फायदा उठाते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल, यहाँ पर विपक्षी दल पूरा पूरा फायदा उठाते नजर आएंगे कि बीजेपी के अंदर कुछ भी इतनी सी भी जरा सी भी कुछ हद तक फूट पड़ती है तो उसको अपने लिए यहां मजबूती के तौर पर, एक हथियार के तौर पर तैयार कर लिया जाए। इस बीच चुनाव आयोग ने देश की 18वीं लोकसभा के आम चुनावों की तारीखों का ऐलान कर दिया है। सात चरणों में चुनाव होंगे और चरण की बात आई है तो मुख्यमंत्री ने यहां दिग्गज नेता, अपने वरिष्ठ नेता, अपने वरिष्ठ सहयोगी अनिल विज के चरण भी स्पर्श किए। देश जिस तरीके से नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री आवास पहुंचे, मुलाकात की और आशीर्वाद लिया, आशीर्वाद देते नजर आए, सर पर हाथ रखा अनिल विज ने। क्या उस हाथ का मतलब यह समझा जाए कि साथ थे, हैं और आगे भी रहेंगे?
हाँ, देखिए, जिस तरीके से आज एक औपचारिकता मात्र थी ये, आज अनिल विज और नायब सिंह सैनी की मुलाकात अंबाला कैंट उनके आवास पर हुई और पिछले कुछ दिनों से लगातार वो नाराज़ नज़र आ रहे हैं। हाईकमान के इस फैसले को कहीं ना कहीं अपने ऊपर एक बॉम्बशेल के तरीके से दिखा रहे हैं और उनका कहना साफ तौर पर यह है कि जिस तरीके से ये तमाम गतिविधियां घटित हो रही हैं, दो के लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के लिए हरियाणा में नुकसानदायक हो सकता है। आगामी चुनाव में जिस तरीके से 10 सीटों के जीत का फैक्टर लेकर चल रही है भारतीय जनता पार्टी, लगातार ये कोशिशें करती नजर आ रही है कि फिर से वही 2019 का जो आंकड़ा है उसको दोहराया जाए, लेकिन इस बार जननायक जनता पार्टी से अलग हो चुकी है। दूसरी तरफ बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के पास अभी वर्तमान में देखें करीब 35 से 40 फीसदी वोट बैंक है और उस वोट बैंक के आधार पर यहाँ पर दूसरी पार्टियों को एक भी सीट शेयरिंग करने के मामले में एक भी सीट देना उन्होंने जेजेपी को उचित नहीं समझा। अब दुष्यंत सिंह चौटाला जो कि हरियाणा के पूर्व डिप्टी सीएम है, राज्य सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं। उन्होंने किसानों के मुद्दे पर कहा है कि अब फसल की कटाई हो गई है, सरसों की जो फसल है वो मंडियों में आने लगी है, लेकिन प्रोक्योरमेंट को लेकर के अभी तक राज्य सरकार ने कोई किसी तरीके का ये निर्धारण नहीं किया है कि कहां पर फसल खरीदी जाएगी, कहां नहीं खरीदी जाएगी। दूसरी तौर पर देखिए यहाँ पर तो उनके चाचा अभय सिंह चौटाला भी फसल खरीद को लेकर मुखर तौर पर किसानों की आवाज उठाते नजर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं यहाँ पर घेरने की कोशिश अब किसानों के मुद्दे पर चौटाला परिवार कर रहा है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र सिंह हुड्डा पहले ही कह चुके हैं कि ये जो पूरा गठबंधन बना था ये एक साजिश के तहत था जिसका मकसद केवल हरियाणा को लूटना था और अब आगामी वक्त में जैसे ही चुनाव नजदीक आए दोनों लुटेरे हरियाणा को लूटकर अलग-अलग राह पर चल दिए।
बिल्कुल, यहाँ पर दोनों लुटेरे अलग-अलग राह पर चल दिए। विपक्ष लगातार ये बात बीजेपी के मुख्यमंत्री रहे मनोहर लाल खट्टर और दुष्यंत चौटाला को लेकर कह रहा है, लेकिन जो अब इसमें बात निकल के ये आई है कि बीजेपी को अब हरियाणा में झटका लगेगा। वो एक बात अलग थी, वो एक दौर अलग था 2019 में जब जेजेपी साथ थी, कोई ऐसी मुख्य यहाँ पर एंटी इनकम्बेंसी सत्ता विरोधी लहर नहीं थी जिसके चलते 10 सीटें जीतने में कामयाब रही। लेकिन अमन जी, जिस तरीके से बीजेपी 400 पार का लक्ष्य लेकर चली है, हरियाणा की बात है, 400 पार में सीधे तौर पर हरियाणा की सभी 10 की 10 लोकसभा सीटें आती है, लेकिन अब राह में यहां पर बाधा है जेजेपी के साथ गठबंधन टूटना, बाधा है किसान आंदोलन, बाधा है यहां पर ब्रजभूषण शरण सिंह वाला जो मामला हुआ, कई यहां पर अब मुद्दे हैं जो बीजेपी के खिलाफ उसे फंसाते नजर आ रहे हैं। क्या 10 सीटें साथ पाएगी?
देखिए बिल्कुल, और बीजेपी के लिहाज से लगातार यही बात कही जा रही है कि जिस तरह से वो क्षेत्रीय की पार्टियों के ऊपर अपना दबदबा कायम करना चाहती है, चाहे आप बिहार में देखिए, उत्तर प्रदेश में देखिए, हरियाणा में देखिए, तो इससे ये साबित होता है कि बीजेपी अपनी जो अहमियत है वो किसी भी लिहाज से कम करना नहीं चाहती। आपको याद होगा कि दुष्यंत चौटाला ने कहा कि भाई कम से कम हमें दो सीटें आप चुनाव लड़ने के दीजिए लोकसभा की, लेकिन एक भी सीट बीजेपी उनको देने को राजी नहीं हुई, जिसके बाद ये गठबंधन खत्म हो गया, नई सरकार बनती है, नायब सैनी मुख्यमंत्री बनते हैं। अनिल विज का नाम इसमें निकल के सामने आता है कि क्या वो भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं। मीटिंग होती है लेकिन अनिल विज के नाम पर कोई चर्चा नहीं होती और यहीं से पूरी की पूरी फूट पड़ती हुई नजर आती है कि अनिल विज जो मीटिंग से छोड़कर चले जाते हैं और यहाँ से अब ये कहा जाने लगा कि क्या anil vij के बिना बीजेपी यहाँ पर सीटें जीतने की उम्मीद कर सकती है, क्योंकि anil vij काफ़ी बड़ा चेहरा है आ, कह सकते हैं बीजेपी का, और जो नए मुख्यमंत्री बने nayab saini, वो भी लगातार यही बात करें जब मिलने आए उनसे कि वो खुद उनसे मार्गदर्शन लेने के लिए उनके घर पे आते रहे हैं। तमाम तरह से राजनीति का कह सकते हैं जो तमाम जो कह सकते हैं सीख है वो anil vij से उनको मिली है। तो ऐसे में अगर anil vij नाराज़ रहते हैं तो बीजेपी के लिए ये बेहद चिंता की बात है। और साथ में जिस तरह से बीजेपी के सांसद जो है कह सकते हैं कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाते हैं, वो भी बीजेपी के लिए एक चिंता का सबब ज़रूर है कि क्या राज्य के अंदर जो लोग हैं और जो नेता उनके हैं, क्या उनके बीच में तालमेल है। अगर तालमेल नहीं है, क्योंकि किसान आंदोलन आपने देखा वहाँ पर भी काफ़ी तरह से दोनों के बीच में गैप दिखाई दिया, दुष्यंत चौटाला कुछ नहीं बोले, बीजेपी ने जिस तरह से किसानों को दिल्ली आने से रोका, तो इस तरह के जो मामले हैं उसको देखते हुए कहा जा सकता है कि हरियाणा में जो 10 सीट जीतने का सपना बीजेपी संजोए बैठी है, उसको लेकर कहीं ना कहीं उनकी जो मंशा है उसमें मेरे ख्याल में कि उत्साह ज़्यादा है, विश्वास कम है, क्योंकि यहाँ की जो, जो दसों सीटें हैं उसके ऊपर दुष्यंत चौटाला अगर कांग्रेस पार्टी के साथ में जाते हैं और अगर यहाँ पे एक नए तरह का गठबंधन होता है तो बीजेपी के लिए राह बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकती है।
बिल्कुल, यहाँ पर राह बहुत ज्यादा मुश्किल हो सकती है। जिक्र आया है बृजेंद्र सिंह का, हरियाणा से हिसार से सांसद रहे, हाल ही में कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया। राजस्थान में देखने को मिला राहुल कासवान ने टिकट कटने से नाराज होते हुए कांग्रेस का रुख कर लिया। दिल्ली में देखने को मिला, यहाँ पूर्वी दिल्ली से सिटिंग एमपी रहे गौतम गंभीर ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। कई यहाँ कई ऐसी चीजें रही हैं कि अब तो सिटिंग एमपी साथ छोड़ते नजर आ रहे हैं, चुनाव ना लड़ने का ऐलान करते नजर आ रहे हैं। क्या ये बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी करेगा? क्या हरियाणा की 10 लोकसभा सीट को साधने का लक्ष्य लेकर निकली एनडीए की गाड़ी बीच में ही यहां पर फेल पड़ जाएगी, या फिर एक बार फिर से हरियाणा की सभी 10 की 10 लोकसभा सीटों को फतेह करते हुए 400 पार के नारे पर भी यहां अपना कमल खिला पाएगी भारतीय जनता पार्टी या नहीं? क्या कुछ इस पर आपकी राय है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।